ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति हम सभी कितने भग्वान हैं, जो प्रभु की पालनामे उनके वर्धानों में पल रहे हैं कभी सोचा था कि रोज हमें भगवान से वर्धान मिलेंगे भक्ती करते थे, तब अच्छा भी करते थे, सोचते थे कभी भुर्वान राजी तो अवस्य होगा और हमें वर्धान देगा, हम उसे ये मांगेंगे, ये मांगेंगे चन्तु जब वो आया, तो हमें पता चला, वो वर्धाता तो हमारा अपना है और अधिकारी बच्चों को, वो सदा ही अपने वर्धानों की पालना में पालता है हम सभी उनके अधिकारी बच्चे हैं, जिसने स्वयम पर अधिकार कर लिया वे उसके अधिकारी बच्चे बन जाते हैं, और उन्हें वे सर्वत सुतदाम कर देते हैं तो हम सभी बावा के अधिकारी बच्चे बनें, और रोज बावा से अमरत्वेले वर्धान लें बहुत सुन्दर वर्दान लेने की विधी है बाबा के सामने हैं हम सुक्सम लोक में सामने देखें उन्हें प्रम्मा बाबा के मस्तक में महाजोती चमक रही है बाबा दरश्टी दे रहे हैं और फिर बाबा ने अपना वर्दानी हाथ मेरे सिर पर रख दिया मस्तक पर तिलक लगाया और वर्दान दिया बच्चे महायोगी भव माया जीत भव दिव्य बुद्धी से जंपन भव सुक्षान्ती संपन भव संपोन पवित्र भव वर्दान लिये रोज बावा से चित एक सकून पाएगा चैन पाएगा मानानंदित होगा रोज प्रभु मिलन का आभास होगा योग करते करते एक योगी की स्थिती बन जाती है न्यारे और प्यारे सब हमारे हैं हम सब के हैं कितना जितना देहिस से न्यारे होते जाते हैं उतना अपने चारो ओर के वातावरन से, संबंधों से, लगाओं से, आसकतियों से, कर्मिंदियों के आकर्सरणों से न्यारे होते जाते हैं और जितने जितने न्यारे होंगे उतने ही विश्व के प्यारे भी होते जाएंगे तो एक योग युक्तात्मा को बहुत अच्छा अभ्यास करना चाहिए कर्म किया और कर्म से न्यारे होगे सबसे मिले जुले प्यार दिया अपना पन दिया और न्यारे होगे अगार्थो का आप शक्ता मुसार उप्योग किया और न्यारे होगे अर्थाद, उनके इफेक्स से, उनके आकरसंस से, पूरी तरह मुक्त हो जाना, यही योगी की स्रेश्ट पहचान है, और जो मनुस्य आचक्त होता है, जो नेरा नहीं रहता, वो तो सच्मुच्य योगी है ही नहीं, क्योंकि सारा दिन हमें कर्म के संबंद में आना है, सारा द इलेक्स के साधनों के, और नेक साधनों के संबंद में आना है, उन समको यूज करते हुए, उनके साथ रहते हुए, नियारे होकर हैं, जैसे हम उनमें अठके हुए नहीं हैं, हमारा चित तो उप्राम है, उपर है, इसके लिए हमें बहुत अच्छी साधनाय करनी पड़ती हैं, विशेश रूप से, कि ये सभी साधन विनासी हैं, ये हमारे यूज के लिए हैं, हमें इनमें आसक्त नहीं होना, जोकीन से अच्छी चीजे हमें मिलने वाली हैं, और यदि हमें इनमें आसक्त हो जाते हैं, तो बुद्धियोग तुरण तूटने लगता है, तो हमें ऐसा अभ्यास रखना है, आज सारा दिन अभ्यास करेंगे, मैं आत्मा विश्व कल्यान की खातिर बावा के साथी वनकर इस धरा पर उतरित हुई हूं, सारा समय, हर गंटे में एक दो बार ये गुद्ध फीलिंग रखेंगे, और रोज सवेरे बावा से वर्दान अवस्य और आज के दिन तो सवेरे भी वर्दान लेंगे, और दिन में भी दो चार बारी से अपने गुद्ध फीलिंग और नसे में लाएंगे, तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स, ओम च्छान्ती.